नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे। दोस्तों, हमारे शरीर का बोझ अधिकतर समय हमारी टांगें उठाती हैं और हमारी टांगों में जो सबसे ज्यादा जोर पड़ता है इस बोझ का, वो है हमारे घुटनों पर। इसीलिए वात रोग का शिकार सबसे ज्यादा हमारा घुटना ही होता है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते ही हैं कि हमारे शरीर में तीन तरह के दोष होते हैं, वात, पित्त और कफ। यही तीन दोष जो होते हैं हमारे शरीर के अधिकतर रोगों के कारण होते हैं। अगर आपको इन तीनों दोषों के बारे में नहीं पता है तो मैं फिर किसी दूसरे वीडियो में विस्तार से आपको इन इन दोषों के बारे में बताऊंगा। आज हम घुटने के दर्द के बारे में बात करेंगे और आज मैं आपको उससे उबरने के लिए कुछ घरेलू नुस्खे बताऊंगा और कुछ हिदायतें और सावधानियां बरतने को कहूंगा और कुछ एक्सरसाइज भी बताऊंगा। तो ध्यानपूर्वक इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और पसंद आएगा तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों, आप देख रहे हैं Magic Health tips, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, सबसे पहले आप अपने घुटने को लगभग 45 डिग्री पर मोड़ लें। जब आप इस एंगल पर इसको मोड़कर रखेंगे तो आप देखेंगे कि ये आपका जो घुटना है, इसके ऊपर इसको कटोरी बोलते हैं घुटने की। आप इसको थोड़ा सा दाएं बाएं हिला के देखेंगे तो ये मूव करेगा। तो आपको करना क्या है कि अपने दोनों अंगूठे की सहायता से सबसे पहले इसको यहाँ पर ऐसे दबाना है और आगे की तरफ ठेलना है। आगे की तरफ धकेलेंगे इसको बहुत ही जेंटल तरीके से। दोस्तों, जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती चली जाती है तो हमें इस तरह की समस्याएं आम हो जाती हैं और हमारा घुटना जो होता है वो काफी कमजोर हो जाता है। साथ ही साथ इसकी जो नसें होती हैं वो भी कमजोर हो जाती हैं। तो आपको इसको धीरे-धीरे जेंटली 5 बार आगे की तरफ धकेलना है, फिर उसी तरह 5 बार पीछे की तरफ धकेलना है, बिल्कुल इसी तरह जैसा कि मैं वीडियो में बता रहा हूं। फिर आप इसको राइट साइड से यहाँ पर पकड़ेंगे, आप देखेंगे कि ये बहुत ही आसानी से मूव कर जाएगा। जो लोग ज्यादा उम्र के होते हैं या जिनके घुटने में बहुत जकड़न होती है, उनमें ये मूव करने में काफी दिक्कत होती है। तो आपको करना क्या है कि यहाँ पर रख करके इसको धीरे-धीरे ऐसे बाहर की तरफ धकेलना है। फिर इसके अपोजिट में भी हम उसी तरह करेंगे, इसको बाहर की तरफ धकेलेंगे। तो अगर आपका घुटना टाइट होगा तो ये मुड़ने में थोड़ा सा दिक्कत होगा, अदरवाइज ये आसानी से आपका धीरे-धीरे मुड़ जाएगा। ये जितने एथलीट होते हैं उनके लिए भी ये काफी ज्यादा लाभदायक है, तो आप इससे भी करेंगे तो इससे भी आपको बहुत ही फायदा होगा। जब आप ये वाली क्रिया कर लेंगे दोस्तों, उसके बाद आप अपने घुटने को बिल्कुल इस एंगल पर मोड़ लेंगे।
इस एंगल पर मोड़ने के बाद जहाँ पर कि ये आपका घुटना शुरू होता है, बिल्कुल यहाँ पर, इस जगह पर आप प्रेस करेंगे। अपने अंगूठे की सहायता से यहाँ पर दबाएँगे। लगभग एक मिनट तक यहाँ पर इसको प्रेस करके रखेंगे। यहाँ पर प्रेशर थोड़ा मीडियम प्रेशर देंगे और अंगूठे की सहायता से ऐसे प्रेशर देंगे। जो वृद्ध लोग होते हैं उनको थोड़ा प्रेशर जो है हल्का रखना है और खासकर शुरुआती दौर पर जब आप कर रहे हैं तो आपको ये प्रेशर हल्का रखना है और फिर धीरे-धीरे इस प्रेशर को बढ़ाते चले जाएँगे। इस जगह दबाने के बाद आप ये जो दूसरा पॉइंट है, ये इसका मिडिल भाग देख रहे हैं आप, ये घुटने की कटोरी इसके बिल्कुल मिडिल में यहाँ पर बाहर की तरफ, यहाँ पर आपको दबाना है। यहाँ पर भी आप एक मिनट तक दबाएँगे, उसके बाद इसको रिलीज कर देंगे। फिर आप इसको नीचे की तरफ, यहाँ जो हड्डी जहाँ पर आपकी घुटना का जो ऊपरी वाला जो हड्डी होता है गोल वाला, इस ये जहाँ खत्म होता है वहाँ से आप तीन अंगुल नाप लें और उसके बाहर तरफ यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर आप दबाएँगे तीस सेकंड तक, या फिर आप इसको एक मिनट तक दबाएँ। यहाँ पर भी तीनों जगह पर आपको एक एक मिनट तक दबाना है। इन तीनों जगहों पर दबाने के बाद आप इस पर हल्का हल्का ऐसे घुमाते हुए थोड़ा सा इसको आराम कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपको अपने घुटने के पीछे बिल्कुल यहाँ पर, जब आप घुटना ऐसे सीधा रखेंगे तो बिल्कुल यहाँ पर घुटने के जस्ट पीछे यहाँ पर आपको दबाना है। अपने अंगूठे की सहायता से थोड़ा प्रेशर डालना है और थोड़ा इतना डालना है कि आपको लगे कि अब थोड़ा सा बर्दाश्त नहीं कर पाऊँगा, तब तक डालना है। यहाँ पर भी आपको एक मिनट तक प्रेस करना है। उसके बाद इसको आपको रिलीज कर देना है। दोस्तों ये क्रियाएँ आपको जिस जिस घुटने में तकलीफ है, अगर आपको दोनों पैरों में तकलीफ है, दोनों पैर के घुटने में, तो दोनों पैरों में करनी है, और अगर एक पैर के घुटने में तकलीफ है तो जिस पैर के घुटने में तकलीफ है उसमें ये वाली क्रिया करनी है। दोस्तों जब ये आप क्रिया कर लेंगे उसके बाद दोस्तों आपको इस पर गर्म पानी का सेक देना है। गर्म पानी का सेक देने के लिए आप क्या करेंगे, एक पतीले में आप पानी उबाल लें, उस पर एक टॉवेल जो है रेशेदार वाला जो होता है उसको आप उसमें भिंगा लें। उसके बाद उसको अपने घुटने के चारों तरफ लपेट दें। पानी को पहले निचोड़ दें, फिर उसको चारों तरफ लपेट दें। उसको आप कम से कम पांच मिनट तक लपेटे रखें। दोस्तों ये क्रिया आपको सुबह शाम करनी है। अगर आपके घुटने में दर्द है तो, काफी ज्यादा दर्द है तो सुबह शाम करें, कम दर्द है तो एक टाइम भी कर सकते हैं।
दोस्तों, जब आप इसको रेगुलर करेंगे तो आप देखेंगे कि देखते ही देखते आपके जो घुटने का दर्द है वो काफी हद तक कम हो जाएगा और अगर आप रेगुलर करेंगे तो ये आपका घुटने का दर्द बिल्कुल चला जाएगा। ये खासकर वृद्ध लोगों के लिए बहुत ज्यादा उपयोगी है, क्योंकि उनके घुटने की जो नसें होती हैं वो काफी कमजोर हो जाती हैं, जिसकी वजह से उनको चलने फिरने या फिर उठने बैठने में भी तकलीफ होती है। दोस्तों, ध्यान इस बात का रखना है कि इस पर आपको मसाज नहीं करनी है। जनरली घुटने का दर्द आपको तब होता है जब उसकी नसों पर लगातार दबाव पड़ता है, जिसकी वजह से उसकी नसें कमजोर हो जाती हैं। तो जब आप उस कमजोर नस को रगड़कर मालिश करते हैं या दबाव डालकर मालिश करते हैं तो वो और भी ज्यादा कमजोर हो जाती हैं। इसलिए आपको ध्यान इस बात का रखना है कि इसको मालिश नहीं करनी है, सिर्फ गर्म पानी का सेक देना है। तो दोस्तों, ये वाला आप करके देखें और इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे कि आप मालिश ना करें और इसको गर्म पानी का सेक दें। दोस्तों, आप इस क्रिया को रेगुलर करें, इससे आपको अवश्य फायदा होगा। काफी सारे लोगों को फायदा हुआ है जिन जिनको मैंने बताया है। अब आप भी इसका लाभ उठाएं और इस वीडियो को शेयर करें ताकि अगर आपके मित्र रिश्तेदार में किसी को ये तकलीफ है तो वो भी इसका लाभ प्राप्त कर सके। और जो महंगे surgery वगैरह है या फिर जो दवाइयां आपको महंगी खानी पड़ती हैं उससे आप बच सकें। तो उससे महंगी surgery या फिर कोई दवाई लेने से पहले इस नुस्खे को जरूर ट्राई करके देखें। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, मुफ्त का इलाज है, तो इसको करके देखें। साथ ही दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसको एक लाइक जरूर कीजिएगा और जितना अधिक से अधिक हो सके शेयर कीजिए। आप कमेंट करके हमें बता सकते हैं कि आपको इस नुस्खे से कितना फायदा हुआ है। नीचे कमेंट जरूर करें कि आपको इस नुस्खे से कितना फायदा हुआ। और साथ ही दोस्तों, आप हमें Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। Instagram पर भी मैं आपके सवालों के जवाब देता हूं। तो अगर आपको कोई निजी सवाल है मेरे वीडियो से रिलेटेड तो वो आप Instagram पर पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, इसी के साथ मैं आपसे विदा लेता हूं। मिलूंगा मैं आपसे अगले वीडियो में किसी नए और नायाब नुस्खे के साथ। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। धन्यवाद।